हेलो एवरीवन, कैसे हो बच्चों? होपिंग दैट आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और आपका जोश सुपर हाई होगा। आज बहुत मजा आने वाला है। प्लस फोर मार्क्स की सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं हम लोग। प्लेलिस्ट कैसी लग रही है आपको? अच्छी लग रही है ना? पूरा फॉलो करो, सारे वीडियोस को देखो, क्योंकि लिमिटेड समय में आपको बहुत ही वैल्यूएबल इनपुट्स मिलते हैं जो आपकी रैंक को एनहेंस करने में बहुत हेल्प करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें बच्चों, तो आज का जो की कॉन्सेप्ट, जो स्पेशल कॉन्सेप्ट है, जो जब ये सवाल मैंने देखा था जब JEE Main में आया था तो मैं खुद शॉक्ड रह गया था, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट से नॉर्मली JEE Main में क्वेश्चन नहीं बनता था। बहुत पहले आया था जिसमें सवाल पूछा गया था कि भाई बताओ स्टेबल फॉर्म जो होती है cyclohexane का, ऐसा कौन सा कन्फर्मर जो सबसे स्टेबल होता है। तो आप सभी को शायद याद होगा, सबसे स्टेबल फॉर्म जो होता है, कन्फर्मर जो होता है cyclohexane का, वो कौन सा होता है? That is chair. और लीस्ट स्टेबल जो होता है वो कौन सा होता है? That is half chair, right. तो हाफ चेयर सबसे लीस्ट स्टेबल है और सबसे स्टेबल जो है वो चेयर है। इसके बीच में कौन आता है? Twist boat and boat. हम दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन था? Twist boat. तो ये stability ऑर्डर आपको दिमाग में ध्यान रखना है हमेशा, ये हेल्प करता है। चेयर सबसे स्टेबल है, फिर twist-boat है, फिर boat है, और लीस्ट स्टेबल जो होता है वो होता है हाफ चेयर। अब यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट आया था, आइए उस बारे में बात कर लेते हैं। That concept is primarily of this question. ये क्वेश्चन आया था and arrange the correct order of stability decreasing order, JEE Main 2013। आप देख सकते हैं 1 2 3 4। अब यहाँ पे हमारे पास कौन सा कन्फर्मर दिया हुआ है? चेयर कन्फर्मर दिया हुआ है, और चेयर में हमारे पास मिथाइल्स लगे हैं। तो इस सवाल को एक बार ऑब्जर्व करें खुद, और इस तरह के सवाल को कैसे क्रैक किया जाता है, कैसे मचाया जाता है, इसका की कॉन्सेप्ट क्या है, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं आज। ठीक है, तो आप एक बार इस सवाल को देखिए, ऑब्जर्व करिए, वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। ओके बच्चों, चलो होपिंग दैट आप सभी ने इस सवाल को देखा होगा। देखो इसमें प्राइमरीली फंडा ऐसा होता है कि जो मिथाइल्स यहाँ पे लगे हुए हैं ना, इन मिथाइल्स की पोजीशन जो होती है वो दो तरह की होती है, है ना। एक को बोलते हैं axial, एक को बोलते हैं इक्वेटोरियल, राइट। तो हम सीधा इसी कॉन्सेप्ट पे आ जाते हैं और फिर इस सवाल को अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है, तो चलो सबसे पहले एक प्यारी सी चेयर फॉर्म बनाते हैं, बड़ा मजा आएगा। ठीक है, चेयर फॉर्म के अंदर अब ये चेयर फॉर्म हमने बनाया है जिसमें ये छह कार्बन्स हैं जो आपको दिखाई दे रहे हैं। अब इन कार्बन्स पे जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे लगा दिए कुछ ग्रुप्स, ये हमने कोई भी ग्रुप है ए मान लेते हैं, ये ए यहाँ पे लगाया, ठीक है, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे, इनकी कुछ डायरेक्शंस होती है, है ना, इनकी कुछ डायरेक्शंस होती है पर्टिकुलर। तो मान लीजिए A B C D E F G H I J K L, ठीक है। तो ये जो आप सभी को दिखाई दे रहा है ए बी सी डी और ये सब, ये सब डिफरेंट ग्रुप्स लगे हुए हैं। अपने को ये क्लियर होना चाहिए कि जब ग्रुप्स axial पोजीशन पे लगे होते हैं तो axial पे अगर कोई बड़ा ग्रुप लगा होता है तो रिपल्शन ज्यादा होते हैं। तो ये पॉइंट आप सभी के सभी नोट कर लेना कि अगर कोई ग्रुप axial पोजीशन पे लगा है तो क्या होता है, stability घट जाती है। तो लिख लेना इस बात को, if the bulky group is at axial position stability decreases. दिमाग में क्लियर हुआ? अब सवाल ये कि axial पोजीशन है कौन सी, तो आइए axial बताते हैं आपको ये axial कौन से वाली है। ये जो वर्टिकली अप या वर्टिकली डाउन वाले जो आपको दिखाई दे रहा है, ए हो गया, डी हो गया, या जी हो गया, या एफ हो गया, या आई हो गया, या एल हो गया। ध्यान से देखिए, इन सभी को नोटिस करें, या तो ये वर्टिकली अप है या ये वर्टिकली डाउन है। ये जो इस तरह का पोजीशन होता है इनको axial बोलते हैं, क्योंकि ये एक्सिस के पैरेलल होता है। तो ये सारे ग्रुप्स जो या तो वर्टिकली अप या वर्टिकली डाउन है, इन सबको बोला जाएगा axial बॉन्ड्स, axial ग्रुप्स। और axial मतलब stability कम हो गई, रिपल्शन ज्यादा हो गया। वहीं पे जो इसके अलावा टेढ़े मेढ़े इंक्लाइंड है कहीं ना कहीं, जैसे बी, सी, एच, ई, जो भी बचे हुए सारे के सारे, all of them are equatorial, है ना। जो भी टेढ़े मेढ़े ग्रुप्स हैं जिस भी तरह के, कुछ इस तरफ जा रहे हैं, कुछ इस तरफ जा रहे हैं, ये सब these all are equatorial, equatorial. और equatorial वाले जो होते हैं यहाँ पे stability रिलेटिवली ज्यादा होती है, यहाँ पे रिलेटिवली stability ज्यादा होती है क्योंकि रिपल्शंस कम होते हैं, है ना। तो यहाँ पे जो equatorial होता है और जो axial होता है, इसी का यूज करके हम डायरेक्टली इस सवाल को कर सकते हैं, ठीक है ना। और stability का ऑर्डर हम देख सकते हैं। यहाँ पे हमारा फोकस जो है वो किस पे होगा, हमारा फोकस होगा bulky ग्रुप पे। तो याद रखिए जब भी ऐसा सवाल आए सबसे पहले आप नोटिस करिए कि bulky ग्रुप कौन सा है और कहाँ लगा हुआ है, जो मोटू ग्रुप है वो कहाँ लगा हुआ है। तो आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ पे मिथाइल है और उसकी पोजीशन क्या है, वन थ्री, ये पहला कार्बन है तो ये तीसरा है। आप नोटिस कर सकते हैं यहाँ पे भी रिलेटिवली पोजीशन जो है वो वन और थ्री ही है, है ना, वन टू थ्री। यहाँ पे भी रिलेटिव पोजीशन वन एंड थ्री ही है। तो सब जगह पोजीशन रिलेटिव वन एंड थ्री है। अब आपको क्या देखना है, आपको बस देखना है कि पोजीशंस क्या आ रही हैं, axial equatorial आ रही है या क्या आ रही है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मिथाइल बिल्कुल सीधा है, तो ये क्या है, axial है, और ये मिथाइल जो आपको दिखाई दे रहा है ये थोड़ा टेढ़ा है, ठीक है, तो ये equatorial है, है ना, थोड़ा ठीक से नहीं बना रखा, थोड़ा सा और बेटर बनाना चाहिए। सिमिलरली यहाँ पे ये जो मिथाइल आपको टेढ़ा दिखाई दे रहा है, क्या हुआ सोच के देखो, equatorial हुआ, और ये वाला जो है ये क्या हुआ, ये हुआ axial. Yes, is it clear to you? Similarly यहाँ पे आप देख सकते हो ये क्या हुआ। तो अब यहाँ पे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो क्या कि कौन सा axial है कौन सा equatorial है। एक बार आपने अगर इसको ठीक से आइडेंटिफाई कर लिया, पिछला जो आपको रेफरेंस दिया उसका भी यूज कर लो, then you will understand very clearly कि भाई जो सबसे ज्यादा स्टेबल इनमें रहेगा वो वो रहेगा जहां पे दोनों के दोनों equatorial पे हैं, यानी ई ई सबसे स्टेबल है। और जो लीस्ट स्टेबल होगा वो वो होगा जहां पे दोनों के दोनों axial पे होंगे, यहाँ पे दोनों के दोनों क्या होंगे, axial पे होंगे, वो लीस्ट स्टेबल होगा। समझ रहे हो? इतना मैंने अब आपको इसमें बता दिया है, बाकी जो थोड़ा सा बचा हुआ है सवाल सॉल्व करना वो अब आप खुद कर सकते हो। ये आप खुद से समझ सकते हो कि अगर एक axial है, एक इक्वेटोरियल है और दूसरा equatorial axial है, तो फिर stability का डिफरेंस कहाँ आएगा, या आएगा या नहीं आएगा, क्या उनकी stability सेम हो जाएगी? ये आपको खुद को सोचना है। इस बेसिस पे इस सवाल का जवाब, सही जवाब क्या आएगा, आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। देखते हैं किस बच्चे का, किस एटीपीएन का ये सवाल बिल्कुल सही, इसका जवाब सही आएगा। I think सभी का सही आएगा। इसी का एक डिफरेंट वेरिएशन जो है उसकी बात मैं और कर लेता हूं साथ साथ, कर ले, है ना, क्योंकि हो सकता है कुछ वेरिएशन आ जाए तो थोड़ी ये सेम सवाल आ जाएगा। यहीं पे अगर हमारे सामने मिथाइल की बजाय इथाइल आ जाए, यानी एक तो मिथाइल है दूसरा इथाइल है, तब हम क्या करेंगे? जैसे मान लो यहाँ पे मिथाइल है और यहाँ पे मतलब ये तो एक तो मिथाइल है दूसरा इथाइल कर दिया। सिमिलरली यहाँ मिथाइल की बजाय इथाइल हो गया, यहाँ पे मिथाइल की बजाय इथाइल हो गया। अब आप क्या करोगे, अब इसका ऑर्डर क्या आएगा, अगेन इसका ऑर्डर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। अब ये बच्चे के बच्चे सोच रहे होंगे सर अब तो फंस गए हम लोग, नहीं फंसे, इसका हिंट मैं आप सभी को दे रहा हूं, ठीक है, इसका हिंट मैं आप सभी को दे रहा हूं। इसका हिंट ये है कि मिथाइल और इथाइल में जो बल्कियर ग्रुप है वो कौन सा है, इथाइल है, ठीक है। तो जो बल्कियर ग्रुप है, अगर हमें कभी प्रेफरेंस देना है कि बल्कि में दोनों बल्कि है लेकिन जो ज्यादा बल्कि है वो कहाँ होना चाहिए, तो हम उसको प्रेफरेंस देंगे कि ज्यादा बल्कि ज्यादा मोटू है तो उसको हम इक्वेटोरियल पे रखना चाहेंगे ताकि stability थोड़ी एनहेंस हो जाए। इस फंडे का यूज करके I think अब आप ऑर्डर कॉन्सेप्ट जो है निकाल लोगे। तो दूसरे का भी जवाब अगर आप दे सकते हो, अगर आपको लगता है आपने कर लिया है तो उसका जवाब भी कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। उसके अलावा ओवरऑल यहाँ पे जो conformations होते हैं वो आप सभी को पता है, chair होते हैं, boat होता है, twist-boat होता है, half-chair होता है। और इसमें stability ऑर्डर जो होता है ये हमेशा टिप्स पे रखिएगा, जिसमें सबसे ज्यादा स्टेबल जो होता है बच्चों वो होता है chair फॉर्म। chair फॉर्म सबसे स्टेबल क्यों होता है? क्योंकि chair फॉर्म एक तरह से एंटी फॉर्म की तरह होता है, जो हमने सुना होता है ना स्टैगर्ड फॉर्म, एक्लिप्स फॉर्म, तो it is like a staggered form, right. तो chair फॉर्म सबसे स्टेबल होता है। chair फॉर्म के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे twist-boat होता है, ठीक है, और twist-boat के बाद अगला जो होता है वो होता है boat फॉर्म, और boat फॉर्म से जो अगला होता है that one is the last one होता है, वो होता है एच सी, half-chair, ठीक है। तो ये जो पर्टिकुलर ऑर्डर है बच्चों, इस बात का ध्यान रखना कि इससे सवाल आने के चांसेस बहुत ही कॉमनली होते हैं, कॉमन होते हैं। तो अगर आपके सामने क्वेश्चन आता है कभी भी cyclohexane के कन्फर्मर्स से, तो उसमें एक क्वेश्चन बन बन सकता है ये stability ऑर्डर का, chair form, twist boat, boat, इनका stability ऑर्डर क्या है, किसका potential energy मैक्सिमम है। potential energy मैक्सिमम होना मतलब stability मिनिमम होना। तो सोच सकते हो इसमें potential energy मैक्सिमम किसका है, यस, potential energy मैक्सिमम इसमें होता है एच सी यानी half-chair का। और potential energy लोएस्ट किसका होता है, एनर्जी मिनिमम किसका होता है, होता है chair का।
क्लियर है? ठीक है। अब इसी से एसोसिएटेड एक potential energy curve भी होता है जो रिंग की फ्लिपिंग में काम आता है। तो potential energy curve को आप और रीड कर लीजिएगा, उस कर्व के हिसाब से आपको आइडिया लग जाएगा और भी ढंग से डिटेल में आइडिया लग जाएगा, है ना बच्चों? सो भाई overall I think the concept is very clear to you कि जब भी हमारे सामने chair फॉर्म दिया जाए तो axial कौन सा होता है, equatorial कौन सा होता है और उस पोजीशन से stability पे क्या इंपैक्ट आता है, I think आपको क्लियर हो गया होगा। बस ऐसा ही अगला कॉन्सेप्ट हम लोग लेकर आएंगे। अगर आपको ये video पसंद आया है तो आप जानते हैं क्या करना है, लाइक करना है। किसके लिए? खुद के लिए, अपने लिए, ठीक। चलो मिलते हैं, bye bye, take care and keep doing well, love you all.